Audio Jungle.
माननीय संजय सिंह।
धन्यवाद मान्यवर। इस संसद में बैठा हुआ कोई भी माननीय सदस्य आतंकवाद के खिलाफ सख्त से सख्त कानून बनाया जाए, इसके विरोध में कभी नहीं हो सकता, क्योंकि इस संसद ने आतंकवाद का हमला देखा है मान्यवर, और पूरा देश उस घटना से सदमे में आया था, चिंता में आया था। आतंकवाद एक समाज के लिए, एक राष्ट्र के लिए चुनौती भी है, अभिशाप भी है, कलंक भी है, और हमने बहुत सारी आतंकवादी घटनाएं देखी हैं। अक्षरधाम में भी देखा, मुंबई हमला भी देखा, अजमेर ब्लास्ट भी देखा, समझौता एक्सप्रेस ब्लास्ट भी देखा, मालेगांव ब्लास्ट भी देखा, मक्का मस्जिद ब्लास्ट भी देखा। तमाम आतंकवादी घटनाएं इस देश के लोगों ने भुगती हैं, देखी है मान्यवर। इसलिए आतंकवाद के खिलाफ कोई सख्त से सख्त कानून बनाया जाए, इसके खिलाफ हम नहीं है, लेकिन आतंकवाद को देखने का चश्मा दोहरा नहीं होना चाहिए, चश्मा एक जैसा होना चाहिए। एक आतंकवादी घटना में हमारा चश्मा दूसरा होगा और दूसरी आतंकवादी घटना में हमारा चश्मा दूसरा होगा, यह ठीक नहीं है। इसलिए जरूरत इस बात की है कि जो भी कानून आप लेकर आ रहे हैं उसके प्रति विश्वास होना चाहिए लोगों के मन में कि आप इसका दुरुपयोग नहीं करेंगे। लेकिन हमने पोटा का भी दुरुपयोग देखा है, हमने टाडा का भी दुरुपयोग देखा है, और 2003 में आपकी ही तत्कालीन सरकार ने पोटा कानून हटाया जाए इसके लिए पुनर्विचार करने के लिए कमेटी बनानी, बनाई तत्कालीन गृह मंत्री जी ने। तो इसलिए कानूनों का दुरुपयोग इस देश में होता रहा है, इस सच से भी हम मुंह नहीं मोड़ सकते। दूसरी बात मान्यवर कि जहां तक कानूनों की बात आई, सख्त से सख्त कानून बन जाता है। निर्भया कांड के बाद सख्त कानून बना इस देश के अंदर। जब आर्थिक अपराधी भागने लगे हिंदुस्तान छोड़ के, फ्यूजिटिव इकोनॉमिक ऑफेंडर बिल आपने बनाया। आपकी पिछली सरकार को मैं श्रेय देना चाहता हूं और धन्यवाद भी देना चाहता हूं कि मासूम बच्चियों के बलात्कार के मामले में आपने फांसी की सजा का प्रावधान दिया। लेकिन अंत में एक मिनट सर, लेकिन उन कानूनों का प्रभावी ढंग से जब तक इस्तेमाल नहीं करेंगे, क्या बलात्कार की घटनाओं पर रोक लगी मानवर?
खत्म करें।
क्या आतंकवाद की घटनाओं पर रोक लग गई? आप कानून बनाइए तो उसके साथ साथ लोगों का विश्वास भी होना चाहिए कि सरकार उस कानून को ईमानदारी से लागू करेगी। दुर्भाग्य से मॉब लिंचिंग की जो घटनाएं पूरे देश में हो रही है उसको भी कानून के दायरे में लेके आइए। मॉब लिंचिंग भीड़ के द्वारा किया जा रहा आतंकवादी घटना है, उसके खिलाफ भी एक कानून इस देश के अंदर होना।
धन्यवाद, धन्यवाद संजय जी।